नमस्कार मित्रों, मैं mahendra liler Anvira education YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, अपन पढ़ रहे हैं rajasthan history और rajasthan history के अंतर्गत अपन पढ़ रहे थे डायनेस्टीज़, राजस्थान की महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण डायनेस्टीज़, जिसके अंतर्गत अपन ने पढ़ा मेवाड़ का इतिहास। मेवाड़ के इतिहास के अंतर्गत अपन ने गुहिलोत, सिसोदिया, ये सारे जो है वहाँ के वंशज अपन ने पढ़े थे। आज मित्रों, आज के वीडियो के अंदर अपन पढ़ेंगे मारवाड़ के राठौड़ वंश का इतिहास। मारवाड़, जोधपुर और जोधपुर के आसपास के जो, जो क्षेत्र है वो सबको क्या माना जाता था? पहले मारवाड़ माना जाता था। तो मारवाड़ का इतिहास के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण वंशज है वो है आपके कौन? राठौड़ वंशज। मित्रों, ये जो राठौड़ वंशज है, इन राठौड़ वंशजों को, किनको? राठौड़ वंशजों को क्या नाम से जाना जाता है? तो ध्यान देना, राठौड़ वंश को जो है जाना जाता है आपके सूर्यवंशी हिंदू। किस नाम से जाना जाता है? सूर्यवंशी हिंदू कहा जाता है। ठीक है मित्रों, ध्यान दे मित्रों, ये जो राठौड़ वंश है इसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है? क्या पढ़ना है अपने को? राठौड़ वंश को जो है शुरू से पढ़ना है और शुरू में लेते हैं तो अपन देखते हैं कि इसकी उत्पत्ति जो है मित्रों, वो उत्पत्ति दो जगह से मानी जाती है। हालांकि मूल रूप से तो एक ही मानी जाती है, लेकिन अपन जो है जगह के स्थान विशेष से जो है उसको दो भागों में बांटते हैं। दक्षिण भारत के अंतर्गत कहाँ पर मित्रों? दक्षिण भारत के आधार पर और कन्नौज के आधार पर। कन्नौज भी आपने पढ़ा होगा सम्राट अशोक के समय में, है ना। तो ध्यान दें, ये जो है मित्रों उत्पत्ति दक्षिण भारत में हुई थी, उसके बाद कन्नौज में भी ये आए थे। तो दक्षिण भारत के अंतर्गत जो राष्ट्रकूट वंशज है वहां से इनकी क्या मानी जाती है? उत्पत्ति मानी जाती है। और जो कन्नौज है मित्रों, कन्नौज के अंतर्गत एक वंश है गहड़वाल वंश। कौन सा वंश? गहड़वाल वंश। वहां से भी इसकी क्या मानी जाती है? उत्पत्ति मानी जाती है। अपने मारवाड़ के राठौड़ वंश की उत्पत्ति यहाँ से मानी जाती है। मित्रों, लेते हैं अपन पहले शासक को, और पहला शासक है आपका कौन? पहला शासक है आपका राव सीहा। राव सीहा जो है मारवाड़ वंशजों के अंतर्गत अपन पहला शासक लेते हैं। और ये जो मित्रों राव सीहा जो थे वो थे कहाँ के? वो थे तो कन्नौज के। कहाँ के थे मित्रों? कन्नौज के थे ये। ये यहाँ पे मित्रों आते हैं कब? ये आते हैं आपके 1240 ईस्वी में। कब आते हैं मित्रों? 1240 ईस्वी में यहाँ पे आते हैं। क्यों आते हैं यहाँ पे मित्रों? एक ब्राह्मणों की एक जाति है पालीवाल जाति, उनकी सहायता के लिए यहाँ पे आए थे। यानी कि पालीवाल ब्राह्मणों की सहायता के लिए आए थे। पालीवाल ब्राह्मणों की सहायता करने के लिए ये कन्नौज से यहाँ पे आए थे, सहायता के लिए आए थे। और ये यहीं होकर के रह गए थे, ये यहीं पे रहेंगे। यानी कि जो मारवाड़ के राठौड़ वंश हैं उनके ये क्या माने जाते हैं? संस्थापक माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं मित्रों? संस्थापक माने जाते हैं। कौन? राव सीहा। राठौड़ वंश के संस्थापक राव सीहा माने जाते हैं। जिस प्रकार से अपन ने पढ़ा कि मेवाड़ के जो वंशज है या मेवाड़ इतिहास का जो मुख्य स्तंभ है, है ना, जैसे बप्पा रावल अपन ने पढ़ा, तो उसी प्रकार से मारवाड़ के राठौड़ वंश के संस्थापक कौन माने जाते हैं? राव सीहा माने जाते हैं। मित्रों ये मारवाड़ आए, मारवाड़ आकर के फिर ये यहीं होकर के रह गए। फिर इन्होंने जो है अपनी क्या बनाई? राजधानी बनाई। क्या बनाई मित्रों? इन्होंने अपनी राजधानी बनाई थी। और राजधानी किसको बनाया था? तो ध्यान देना, ये जो है मित्रों राजधानी बनाते हैं आपके खेड़ को। जगह है खेड़। कहाँ पे है खेड़? वो है आपके बाड़मेर में। कहाँ है मित्रों? बाड़मेर में जो खेड़ है उसको ये क्या बनाते हैं? अपनी राजधानी बनाते हैं और यहीं पे जो है अपन निवास जो है स्थायी कर देते हैं। मित्रों जब इनकी मृत्यु हो जाती है तो इनकी मृत्यु के उपरांत जो है क्या बनाई गई? छतरी बनाई गई। क्या बनाई गई मित्रों? छतरी बनाई गई। और छतरी कहाँ पे बनाई गई? छतरी बनाई गई आपके बीठू नामक जगह पर।
किस जगह पे? बीठू नामक जगह पे। और बीठू नामक जगह जो है वो कहाँ पे है? पाली में है मित्रों। कहाँ है? पाली में है। ये तो हो गए आपके कौन? मारवाड़ के राठौड़ वंश के संस्थापक। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट शासकों को भी पढ़ते हैं। जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा उसके बारे में अपन ज़्यादा पढ़ेंगे, क्योंकि जो है समय कम बचा है rajasthanpolice के लिए। आपने ले लिया होगा इसका स्क्रीनशॉट। अब बढ़ते हैं मित्रों आगे और नेक्स्ट अपन शासक को लेंगे जिसे मारवाड़ इतिहास के अंतर्गत राठौड़ वंशजों के अंतर्गत जाने जाते हैं। किसको? वो जाने जाते हैं आपके दूहड़ को। किसको माने जाते हैं मित्रों? दूहड़ को माने जाते हैं। यानी कि जो नेक्स्ट आपके शासक हैं मारवाड़ के वो हैं दूहड़। राव दूहड़ नाम से जानते हैं इनको मित्रों। ये जो है मित्रों राव दूहड़, इन्होंने अपने समय में क्या किया कि ये जो अपनी कुल देवी थी नागणेची माता, इसको यहाँ पे मारवाड़ में स्थापित किया था। तो मित्रों ध्यान देना, ये जो दूहड़ है अपनी कुल देवी, अपनी जो कुल देवी है उस कुल देवी की जो मूर्ति थी उसको ये क्या करवाते हैं, स्थापित करते हैं। ये जो कुल देवी की जो मूर्ति है मित्रों, ये कहाँ से लाते हैं? कुल देवी की मूर्ति स्थापित करवाते हैं। और कुल देवी की जो मूर्ति है वह मूर्ति जो है मित्रों कहाँ से लेकर के आते हैं? वो लेकर के आते हैं आपके कर्नाटका से। कर्नाटक से जो है इस मूर्ति को लाते हैं और अपने जो है यहाँ ला कर के स्थापित करते हैं। और मित्रों नागणेची माता जो है इनकी क्या है? कुल देवी है। नागणेची माता, नागणेची माता जो है वो इनकी क्या मानी जाती है? कुल देवी मानी जाती है। किनकी? राठौड़ वंशजों की। किनकी मानी जाती है मित्रों? राठौड़ वंशजों की कुल देवी मानी जाती है। मित्रों दूहड़ जो है इन्होंने मंदिर बनवाया था। क्या बनवाया था? मंदिर बनवाया था। मंदिर किसका बनाया था? अपनी कुलदेवी का बनाया था। अपनी कुलदेवी जो थी उसका मंदिर बनवाया नागाणा। मंदिर का नाम है मित्रों नागाणा मंदिर बनवाया। और ये नागाणा नामक जो जगह है वो भी आपके कहाँ पे है? बाड़मेर में है। कहाँ है मित्रों? बाड़मेर में है। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट शासक की तरफ। और नेक्स्ट शासक जो है आपने राजस्थान के देवी देवताओं में से भी इसको पढ़ा होगा, और वो शासक है आपके कौन? मल्लीनाथ जी। मल्लीनाथ जी है मित्रों कहाँ के? अपने मारवाड़ इतिहास के, मारवाड़ राठौड़ वंशजों के हैं आपके राव मल्लीनाथ। नाम क्या है मित्रों? पूरा नाम राव मल्लीनाथ। ध्यान दें मित्रों, राव मल्लीनाथ जो है वो अपनी जो राजधानी है वो किसको बनाते हैं? सबसे पहली बात, इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था मेवा नगर को। किसको बनाया मित्रों? मेवा नगर को बनाया था। मित्रों मेवा नगर जो है वो कहाँ स्थित है वर्तमान में? वो है आपके बाड़मेर में। कहाँ पे है मित्रों? बाड़मेर के अंतर्गत है आपके क्या? मेवा नगर, जिसको मल्लीनाथ जी ने अपनी राजधानी बनाया था। मित्रों मल्लीनाथ जी को जो है राजस्थान इतिहास के अंतर्गत क्या मानते हैं अपन? लोक देवता मानते हैं, है ना। मल्लीनाथ जी राजस्थान के लोक देवताओं में से एक है। मल्लीनाथ जी राजस्थान के लोक देवता माने जाते हैं, लोक देवता है, है ना। अब देखें मित्रों, मल्लीनाथ जी जो है इनके कारण जो बाड़मेर का जो क्षेत्र था वो किस नाम से जाना गया था इतिहास में? तो मित्रों इनके कारण, इनके कारण जो है, इनके कारण का मतलब मल्लीनाथ जी के कारण बाड़मेर का क्षेत्र, बाड़मेर का क्षेत्र मालानी नाम से जाना गया। किस नाम से जाना गया? मालानी नाम से जाना गया। मालानी नाम से प्रसिद्ध भी हो गया था, है ना। मित्रों मल्लीनाथ जी जो है मित्रों, इनके कारण आप आपने पढ़ा भी होगा, बाड़मेर के अंतर्गत जो है पशु मेला भी भरता है उनकी जगह पे। तो ये हो गए आपके मल्लीनाथ जी। अब मल्लीनाथ जी जो है मित्रों, इनके समय में एक गीत गाया जाता था, और कौन से अवसर पर गाया जाता था? गणगौर के अवसर पर। गणगौर के अवसर पर गीत गाया जाता था। उस गीत का नाम था गिंदोली। गणगौर पर गिंदोली गीत गाया जाता था। कौन सा गीत मित्रों? गिंदोली गीत गाया जाता था। ये तो हो गए आपके कौन? मारवाड़ के वंशजों में मल्लीनाथ जी। तो मित्रों इनके भी जो है ये मल्लीनाथ जी जो लोक देवताओं वाली बात है, इसको आप जो है अंडरलाइन कर रहा हूँ, और मालानी क्षेत्र को भी अंडरलाइन कर रहा हूँ, और ख़ास तौर से गिंदोली नामक जो गीत है उसको अंडरलाइन कर रहा हूँ। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, और बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट शासक की तरफ। नेक्स्ट शासक राठौड़ वंशजों में, और वो है आपके कौन? राव चूड़ा, सॉरी राव चुंडा। कौन है मित्रों? राव चुंडा है। राव चूड़ा तो कहाँ पढ़े थे अपने? मेवाड़ के अंतर्गत पढ़े थे। कहाँ पढ़े थे मित्रों? मेवाड़ के अंतर्गत पढ़े थे राव चुंडा चूड़ा को। और अब अपन पढ़ेंगे मारवाड़ के इतिहास में जो प्रसिद्ध शासक हुए हैं वो हुए हैं राव चुंडा। अब मित्रों राव चुंडा जो है अपने इतिहास में किस दृष्टि से प्रसिद्ध है, तो आपको पता होना चाहिए कि जो देवताओं की जो साल है अपने जोधपुर के अंतर्गत, मंडोर के अंतर्गत है ना, तो मंडोर का जो क्षेत्र था, कौन सा क्षेत्र क्षेत्र है आपका? मंडोर का क्षेत्र। मंडोर क्षेत्र जो है मित्रों, यह इनको किस में मिला था? दहेज में मिला था। दहेज के अंतर्गत इनको मंडोर का क्षेत्र मिला था। किन से मिला था? तो प्रतिहार शासकों से मिला था। यानी यहाँ पे अधिकार था किनका? प्रतिहारों का। और प्रतिहारों शासकों ने जो है इनको अपनी बेटी दी और बेटी के साथ साथ जो है क्षेत्र भी दिया। कौन सा क्षेत्र? मंडोर का क्षेत्र। अपनी राजकुमारी को जब इन्होंने ब्याह दिया, यानी प्रतिहार शासकों की जो इंदा शाखा जो थी, यहाँ पे लिख दूं मित्रों, थोड़ा सा ध्यान रखना, इंदा शाखा जो है राजपूतों के अंतर्गत जो इंदा होते हैं, उस शाखा प्रतिहार शाखा के इंदा शासकों के जो शासक थे, उन्होंने अपनी राजकुमारी का विवाह करवा दिया किसके साथ? राव चुंडा के साथ। जब उनको क्या दे दिया गया? मंडोर का क्षेत्र दे दिया गया। किसमें? दहेज में। मित्रों जब इनको दहेज में मिल जाता है क्या? मंडोर का क्षेत्र, तब इन्होंने राव चुंडा ने अपनी जो राजधानी थी वो राजधानी बनाई किसको? मंडोर को। किसको बनाया मित्रों? मंडोर को अपनी क्या बना दी? राजधानी बना दी थी। ये मित्रों राव चुंडा, आपने राव चुंडा को जो है मेवाड़ इतिहास के अंतर्गत भी पढ़ा था, है ना। अब इसको मित्रों यहीं तक रखेंगे। अब बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट शासक। नेक्स्ट शासक है आपके राव जोधा। कौन है मित्रों? राव जोधा। ध्यान दें, राव जोधा जो है अपन क्यों इनके बारे में इतना पढ़ते हैं, क्या इनकी विशेषता है।
क्या इन्होंने कार्य किए, तो उनके बारे में भी देखते हैं अपन। राव जोधा के बारे में। राव जोधा जो है मित्रों, उन्होंने सन चौदह सौ उनसठ ईस्वी में, कब की बात है मित्रों, सन चौदह सौ उनसठ ईस्वी में जो है जोधपुर की स्थापना की थी। ईस्वी में जोधपुर की क्या करते हैं, स्थापना करते हैं। किनके द्वारा? राव जोधा के द्वारा। कब की जाती है ये प्रश्न पूछा गया है सन से रिलेटेड, और सन से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया है, इसलिए सन को आप क्या करना, याद रखना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है उसको भूलना जरूरी नहीं होता है। अब मित्रों ध्यान देना, जो राव जोधा है जब इन्होंने जोधपुर की स्थापना की तो वहाँ पे जो है मित्रों एक किला बनवाया और उस किले का नाम क्या है, मेहरानगढ़ किला। मेहरानगढ़ किले का क्या करवाया, निर्माण करवाया। मेहरानगढ़ किले का क्या करवाया मित्रों, निर्माण करवाया। मित्रों इस ये जो किला है, इस किले के संबंधित प्रश्न जो पूछा गया था, वो प्रश्न क्या पूछा गया था? प्रश्न ये पूछा गया था कि ये जो किला है वह किस पहाड़ी पर बना हुआ है, किस पहाड़ी पर बना हुआ है? तो पहाड़ी हो गई आपकी कौन सी पहाड़ी, चिड़िया नो, चिड़ियानाथ टोक पहाड़ी। कौन सी पहाड़ी हो गई मित्रों? चिड़ियानाथ टोक पहाड़ी। इस पहाड़ी पर बना है आपका क्या, मेहरानगढ़ मयूर ध्वज किला जो है बना हुआ है। मित्रों एक बार पूछा गया था आपके आरएस प्री के अंतर्गत मेहरानगढ़ किले की नींव में किसकी समाधि दी गई थी? तो समाधि दी गई थी आपके किसकी, राजा राम मेघवाल की। किसकी दी गई थी मित्रों? समाधि दी गई है राजा राम, राजा राम मेघवाल की। ठीक है मित्रों, ध्यान देना मित्रों, राजा राम मेघवाल की जो है समाधि दी गई और ऐसा कहा जाता है कि ये किला किसके आशीर्वाद से बना था, तो किसके कारण बना था, तो करणी माता के कारण।
करणी माता के आशीर्वाद से ये किला जो है बन करके तैयार हुआ था। यानी कि ये है आपके कौन? राव जोधा। अब मित्रों ध्यान देना, जो राव जोधा है उन राव जोधा के जो बेटे थे, बेटे जिसका नाम क्या था? नाम था बीका। बेटे बीका ने बी, बीका ने जो है किसकी स्थापना की? बीकानेर की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की मित्रों? बीकानेर की स्थापना की है। राव जोधा ने तो की जोधपुर की स्थापना और इनके पुत्र ने की है बीकानेर की स्थापना। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका। फिर बढ़ते हैं आप आपके नेक्स्ट जो है शासक मेवाड़, सॉरी मारवाड़ के शासकों में। तो ये है आपके राव जोधा जिन्होंने चौदह सौ उनसाठ ईस्वी में किसकी स्थापना की? जोधपुर की स्थापना की। मेहरानगढ़ किले का निर्माण करवाया। मेहरानगढ़ किला किस पहाड़ी पे? चिड़ियानाथ टूक पहाड़ी पे। इस किले की जो नींव थी उस नींव के अंदर समाधि दी गई थी किसकी? राजा राम मेघवाल की। करणी माता के आशीर्वाद से बना था। और इनके बेटे बीका ने जो है क्या किया था? बीकानेर की स्थापना की थी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट शासकों में से शासक आते हैं आपके राव मालदेव। कौन आते हैं मित्रों? राव मालदेव। क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या विशेष है इनमें, तो ध्यान देना। राव मालदेव जो है मित्रों वह 1531 से लेकर के 1531 से लेकर के पंद्रह सौ बासठ ईस्वी तक शासक रहते हैं आपके मारवाड़ के अंतर्गत। मित्रों ध्यान देना, सबसे पहले अपन पढ़ लेते हैं इनके पिता। पिता है मित्रों गांगा। पिता का नाम क्या है? गांगा। और इन्हीं की जो है मृत्यु, पिता की मृत्यु करके या पिता की हत्या करके, मृत्यु से अच्छा शब्द रहेगा यहाँ पे हत्या, परिस्थिति को देखते हुए हत्या करके इन्होंने जो है राजगद्दी को प्राप्त किया था। हत्या करके क्या किया था? राजगद्दी पर बैठे थे, यानी हत्या करके राजा बने थे। कौन? राव मालदेव। ठीक है मित्रों, ध्यान देना, ये तो है आपके राव मालदेव। जब ये बन जाते हैं राजा तब इनके पास मात्र प्रगने कितने थे, क्षेत्र कौन-कौन से थे, वो ध्यान रखना।
उस समय जब राजा बनते हैं उस समय परगने थे इनके पास, परगने थे मात्र दो परगने। कितने परगने थे? दो परगने। और दो परगनों में से भी कौन-कौन से? एक तो था आपका सोजत का परगना और एक था आपके जोधपुर का परगना। ये दो क्षेत्र विशेष जो है इनके पास में थे। मित्रों इन्होंने जो है जब राजा बने तो उस समय तो दो ही थे, लेकिन वीर थे, इस वजह से इन्होंने बावन युद्ध लड़े। कितने युद्ध किए हैं? बावन युद्ध किए हैं। और बावन युद्ध करके या बावन युद्धों से उन्होंने जो है अट्ठावन परगने, कितने परगने मित्रों? अट्ठावन परगने जीते थे। अट्ठावन परगने जीते थे। मित्रों ये तो जो है छोटा सा परिचय हो गया। अब अगर आपसे पूछ लिया जाए मालदेव की उपाधियां, देखो मित्रों किसी भी शासक की अगर उपाधियां आती है तो उसको नोट लगा करके या हाईलाइट करके उसको क्या कर दीजिए आप लिख दीजिए। तो मित्रों इनकी उपाधियां मुख्य रूप से अपन यहाँ दो पढ़ेंगे और दो उपाधियों में पहली उपाधि जो पढ़ेंगे वो अपन पढ़ेंगे हिंदू बादशाह की उपाधि। किसकी उपाधि मित्रों? हिंदू बादशाह कहा जाता था किसको? राव मालदेव को। और इनको कहा जाता था हशमत वाला राजा। क्या कहा जाता था? हसमत वाला राजा। क्या होता है हसमत वाला राजा का तात्पर्य? ऐसा थोड़ी कि हंसने वाला राजा ही हसमत वाला राजा हो गया, गलत है। हसमत वाला राजा उपाधि का अर्थ होता है वैभवशाली राजा। क्या होता है? वैभवशाली राजा कहा जाता है मारवाड़ के अंतर्गत किसको? राव मालदेव को कहा जाता है। किसको कहा जाता है मित्रों? राव मालदेव को कहा जाता है हसमत वाला राजा। मित्रों अब जो है इनके अपन युद्ध पढ़ते हैं राव मालदेव के, और युद्धों के अंतर्गत अपन जो है पहला जो युद्ध पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं आपके 1541 का युद्ध। 1541 के अंतर्गत मित्रों इन्होंने एक युद्ध किया था और वह युद्ध किया था कौन सा युद्ध? पाहेबा का युद्ध, या इसी युद्ध को एक और नाम से भी जाना जाता है साहेबा का युद्ध नाम से जानते हैं। कब हुआ? सन 1541 ईस्वी में होता है।
पाहेबा या साहेबा का युद्ध मित्रों इंपॉर्टेंट है, याद रखना। किन किन के मध्य होता है थोड़ा सा ये ध्यान रखना। तो ये युद्ध जो है मित्रों जैतसी, जैतसी और किन के मध्य होता है? राव मालदेव के मध्य होता है। किन के मध्य होता है? राव मालदेव के मध्य होता है। जैतसी जो है मित्रों कहाँ के थे? वो थे आपके बीकानेर के शासक। कहाँ के शासक हैं? बीकानेर के शासक है। और मालदेव तो आपको पता ही है, वो आपके मारवाड़ यानी कि जोधपुर के शासक थे। मित्रों इस युद्ध के अंतर्गत जो है, जो मालदेव हैं इनकी क्या हो जाती है? जीत हो जाती है और ये इस युद्ध के अंतर्गत मारे जाते हैं। मारा जाता है कौन? राव जैतसी। कहाँ के शासक? बीकानेर के शासक। ये जो है मित्रों मारे जाते हैं। इनके पुत्र जो है मित्रों, राव जैतसी के एक पुत्र था जिसका नाम था कल्याणमल। क्या नाम था मित्रों? कल्याणमल इसका नाम था, पुत्र था कल्याणमल। मित्रों ध्यान देना, जैसे ही समाचार मिलता है कल्याणमल को कि इनके पिता की क्या हो गई, मृत्यु हो गई, हत्या हो गई, तो ये भाग जाते हैं, यानी कि शरण में चला जाता है। किसकी शरण में? शरण चला गया किसकी? दिल्ली के शासक शेरशाह की। दिल्ली के शासक कौन थे? शेरशाह, है ना। शेरशाह की शरण में चले गए, शेरशाह की शरण में चला गया कौन? कल्याणमल। मित्रों ध्यान देना, राव मालदेव का पूछा जाए जब शासक बना उस समय भारत का या दिल्ली का सुल्तान कौन था, तो उस समय तो होगा आपका हुमायूं। कौन होगा मित्रों? हुमायूं, बाबर का पुत्र हुमायूं, मुगल, सेकंड मुगल बादशाह। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि राव मालदेव जो है उनका महत्वपूर्ण युद्ध किस दिल्ली सुल्तान के साथ हुआ था, तो वो हुआ था आपके कौन से सुल्तान के साथ, कौन से अफगान शासक के साथ? शेरशाह के साथ। मित्रों मालदेव अभी आपने पढ़ा जो है उन्होंने कितने युद्ध लड़े थे? बावन युद्ध लड़े थे। उनमें से एक युद्ध किया था, एक शाखा थी मेड़ता, मेड़ता के शासक के साथ भी उन्होंने क्या किया? युद्ध किया। और मेड़ता के शासक थे कौन? वीरमदेव। कौन थे मित्रों? वीरमदेव। वीरमदेव हार जाते हैं, वीरमदेव हार जाते हैं और भाग जाते हैं। यानी कि कहाँ भाग जाते हैं? भाग जाते हैं दिल्ली। कहाँ चले जाते हैं? दिल्ली। और दिल्ली कौन बैठा है? शेरशाह। शेरशाह के पास चले गए कौन? वीरमदेव। पहले चले गए आपके कल्याणमल, अब पहुंच गए कौन? वीरमदेव। मित्रों यहाँ पे अगर इतिहास की दृष्टि से, राजनीतिक दृष्टि से देखा जाए तो यहाँ पे ये सबसे बड़ी भूल मानी जाती है किसकी? मालदेव की। कूटनीतिक भूल मानी जाती है, क्योंकि इनके कुटुंब के लोग भी साथ में नहीं है, तो आगे चल के वो इतने बड़े दिल्ली के सुल्तान को कैसे हरा पाएंगे, है ना। हालांकि शासक बहुत जोरदार जबरदस्त है, शक्तिशाली है, वैभवशाली है, लेकिन कुछ कमियों के कारण हार जाते हैं। कब हारेंगे देखेंगे अपन नेक्स्ट वीड नेक्स्ट अपने जो है युद्ध के अंतर्गत। तो ये तो हो गए आपके मालदेव। मालदेव के जो है पाहेबा का युद्ध या साहेबा का युद्ध जो लड़ा गया कब? 1541 ईस्वी में। ठीक है मित्रों, अब जो है अब अपन देखते हैं कि ये जो मालदेव है, मालदेव इनके समय में जो जो दिल्ली का सुल्तान था, दिल्ली का सुल्तान था कौन? हुमायूं। दिल्ली का सुल्तान कौन? हुमायूं। तो मालदेव और हुमायूं के मध्य क्या संबंध रहे? हुमायूं मालदेव संबंध। मित्रों हुमायूं और मालदेव के मध्य क्या संबंध रहा है ये देखते हैं अपन। किसके कारण बने थे? वो बने थे शेरशाह सूरी के कारण। हुमायूं और मालदेव के मध्य जो संबंध बनते हैं वो बनते हैं शेरशाह सूरी के कारण। शेरशाह सूरी कौन मित्रों? ये है अफगान शासक। कौन है? अफगान शासक है। मित्रों शेरशाह सूरी और मालदेव के मध्य जो युद्ध होता है उस युद्ध के अंदर, चौसा के युद्ध के अंतर्गत जब इनकी हार हो जाती है हुमायूं की, तो जो है शासक बन जाता है शेरशाह सूरी। जब ये हुमायूं हार जाता है तो वह राजस्थान से होते हुए सिंध तक जो है पहुंचता है। लेकिन जब ये राजस्थान पहुंचता है, कहाँ पे? राजस्थान से होकर के जब ये गुजर रहा था, राजस्थान से होकर के राजस्थान से जब ये गुजर रहा था उस समय जो मेवाड़ सॉरी मारवाड़ के जो शासक है वो थे आपके कौन? मालदेव। मालदेव से जो है उन्होंने क्या की? सहायता मांगी। क्या मांगी? सहायता मांगी। सहायता किस जगह पर मांगी थी? सहायता मांगी थी आपके जोगी तीर्थ नामक जगह पर। जोगी तीर्थ नामक जगह पर जो है सहायता मांगी थी किसने? हुमायूं ने। किससे मांगी थी? मालदेव से। ठीक है मित्रों, और ध्यान देना यहाँ पे सहायता जो मांगी थी उसके लिए इन्होंने तीन व्यक्तियों को भेजा था, यानी कि तीन दूत भेजे थे सहायता के लिए। कितने दूत? तीन दूत भेजे थे। पहला भेजा गया था आपके किसके, किसको? अतका खां को। पहला भेजा गया था अतका खान को। ठीक है, दूसरे नंबर पर मित्रों जो है हुमायूं ने भेजा था मीर समद को। ये इनका सेनापति था मित्रों, मुख्य सेनापतियों में से माना जाता था मीर समद। और मित्रों तीसरे नंबर पर इन्होंने भेजा था एक रायमल सोनी को भेजा था। किसको भेजा था? रायमल सोनी को भेजा था कि जाओ और जो मारवाड़ के शासक हैं उनको कन्विंस करके किसी भी प्रकार से सहायता प्राप्त कीजिए आप। हालांकि जो मालदेव है मित्रों, इन्होंने सहायता के लिए जो है यस भी कर दिया था, सहायता देने का वचन भी कर दिया था, वादा भी कर दिया था, लेकिन हुमायूं के जो पुस्तकालय अध्यक्ष थे उन्होंने कहा कि ये व्यक्ति सही नहीं माना जा सकता है, ये दगा कर सकता है, अगर कहीं शेरशाह को पकड़वा दिया हमें तो शेरशाह कहीं हमें मार ना दे। इसलिए हुमायूं जो है मित्रों सहायता मिलने से पूर्व ही जो है कहाँ चला जाता है? सिंध के क्षेत्र में चला जाता है, सिंध क्षेत्र चला जाता है। ये तो था मित्रों क्या संबंध था। मित्रों ध्यान देना, अगर हुमायूं और मालदेव का संबंध घनिष्ठ हो जाता, थोड़ा सा अपन जो है काल्पनिक दृष्टि से देखते हैं, अगर संबंध घनिष्ठ हो जाता, संबंध जो बाद में वैवाहिक संबंधों के अंतर्गत बना था, है ना, अगर वैवाहिक संबंध हो जाते इनके मध्य, कौन से संबंध, वैवाहिक संबंध हो गए होते, तो जो है उसी समय मित्रों अफगान जो कौन? अफगान जो सत्ता थी वो अफगान सत्ता क्या हो जाती? समाप्त हो जाती। क्या हो जाती मित्रों? समाप्त हो जाती। और अब मित्रों एक जो है ध्यान दें, अब आप लिखिए यहाँ पे एक नोट, नोट लिखिए और नोट इम्पोर्टेंट नोट है मित्रों, और प्रश्न भी पूछा गया है उस पर, Reet जैसे एग्जामों के अंतर्गत पूछा गया है। प्रश्न क्या है तो पहले आप यहाँ पे लिख लीजिएगा नोट, और नोट के अंदर लिखें आप कि कालांतर में, कालांतर में अकबर ने, कालांतर में शासक है कौन? मुगल शासक है, मुगल सम्राट है अकबर। अकबर ने जो है मुगल राजपूत संबंध स्थापित किए। अब कालांतर में अकबर ने मुगल राजपूत संबंध स्थापित किए। अगर मित्रों, अगर राव मालदेव और हुमायूं के मध्य जो है संबंध स्थापित हो गए होते तो पहला माना जाता था अकबर की जगह कौन? हुमायूं। पूछा गया था क्या कि मुगल राजपूत संबंध किसके समय में स्थापित हुए हैं, ये प्रश्न पूछा गया था। तो आपको पता होना चाहिए जब अकबर नागौर दरबार लगाता है और उस समय जो है आमेर के शासक ने जो है इनकी अधीनता स्वीकार कर ली और इन्होंने जो है अपनी जो परिवार परिवार की जो पुत्री थी उसको क्या कर दिया था, विवाह करवा दिया था। इस वजह से जो है वो राजपूत संबंध स्थापित हो चुके थे। अब मित्रों मुख्य रूप से देखें कि जो राव मालदेव है उनका एक बड़ा ही महत्वपूर्ण युद्ध माना जाता है, और युद्ध भी जो है किसकी वजह से हुआ था? युद्ध हुआ था आपके हुमायूं की वजह से। और युद्ध जो है वो युद्ध कौन सा था? वो युद्ध था आपके गिरी सुमेल का युद्ध। कौन सा युद्ध मित्रों? गिरी सुमेल का युद्ध। गिरी सुमेल का युद्ध मित्रों कब होता है? तो गिरी सुमेल का युद्ध जो है मित्रों होता है 1544 ईस्वी में। कब होता है? 1544 ईस्वी में युद्ध होता है। कौन सा? आपके गिरी सुमेल का युद्ध। मित्रों ये जो गिरी सुमेल का युद्ध है वो हुआ है किन किन के मध्य? राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य। राव मालदेव और शेरशाह सूरी के मध्य ये युद्ध होता है।
राव मालदेव और शेरशाह सूरी। मित्रों ध्यान देना, शेरशाह सूरी एक अफगान शासक हैं दिल्ली सल्तनत का। ध्यान देना मित्रों कि जो मालदेव हैं उनके सेनापति कौन थे, ये इम्पोर्टेंट प्रश्न पूछा गया है। सेनापति, सेनापति थे आपके जैता और कूपा। जैता और कूपा नामक दो क्या थे इनके सेनापति थे मित्रों। इधर मित्रों शेरशाह सूरी जो है उनके पास दो व्यक्ति तो पहले से ही मौजूद थे। एक तो था कल्याणमल, अभी आपको बताया था कहाँ का, बीकानेर का। और एक और व्यक्ति था कौन, वीरमदेव, ये कहाँ का, मेड़ता का। किसके पास है, शेरशाह सूरी की सेना में है। और मित्रों इनके पास एक और सेनापति था जिसका नाम क्या था, और उसका नाम था आपके जलाल खां जलवानी। क्या नाम था, जलाल, जलाल खां जलवानी नाम था। मित्रों जलाल खां जलवानी की कूटनीतिज्ञ और वीरता के कारण जो है शेरशाह सूरी इस युद्ध के अंतर्गत क्या हो जाते हैं, जीत जाता है। कौन, शेरशाह सूरी। किसके कारण, जलाल खां जलवानी के कारण। मित्रों शेरशाह सूरी जो है अपनी कूटनीति के कारण राव मालदेव को युद्ध क्षेत्र से क्या कर देता है, बाहर कर देता है। युद्ध क्षेत्र से बाहर कर देता है। और जब ये युद्ध क्षेत्र से बाहर हो जाता है राव मालदेव, तब जैता और कूपा ने युद्ध का क्या किया था, नेतृत्व किया था। जिस प्रकार से आपने मेवाड़ इतिहास के अंतर्गत पढ़ा था, उसी प्रकार से यहाँ पे भी दो जो मुख्य सेनापति जिन्होंने अपनी वीरता प्रदर्शित की थी वो है जैता और कूपा। घोर संघर्ष किया, शेरशाह सूरी को जो है अंत तक जीतने नहीं दिया, लेकिन अंत में अपनी कूटनीति के कारण, अपनी कुटिलता के कारण जो है, अपनी गलत हरकतों के कारण शेरशाह सूरी जीत जाता है। यानी गिरी सुमेल का युद्ध किसने जीत लिया, वो जीत लिया आपके शेरशाह सूरी ने। मित्रों नोट लगा करके एक यहाँ पे प्रश्न, सॉरी यहाँ पे एक कथन लिख रहा हूँ, वो कथन आप जरूर लिखें। कथन क्या है मित्रों, थोड़ा सा ध्यान दे करके देखना, लिखना। यहाँ पे पूछा गया प्रश्न है, इसीलिए आपसे कहा जा रहा है। मित्रों एक कथन है, शेरशाह सूरी का। कथन बड़ा इंपॉर्टेंट है, फिर से कह रहा हूं। और कथन क्या है? कथन ये है कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए, मुट्ठी भर बाजरे के लिए, मुट्ठी भर बाजरे के लिए संपूर्ण हिंदुस्तान की बादशाहत को खो देता है ना। बादशाहत को बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाहत को खो देता। मित्रों ये कि ये कथन जो है आपके बारहवीं क्लास की जो हिस्ट्री की किताब है उसके अंतर्गत भी दे रखा है। अपने एसटीसी एग्जाम में तो है ही, पीटीटी एग्जाम में भी है, लेकिन rajasthanpolice के लिए मैं यहाँ पे लिख दूं आपके लिए, राज पॉलिश के लिए ये क्या है, इंपॉर्टेंट है। मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता, निम्नलिखित में से ये कथन किसका है? शेरशाह सूरी का है। ठीक है मित्रों, आप ध्यान देना यहाँ पे कि जो शेरशाह सूरी है उसने जब ये गिरी सुमेल का युद्ध जीत लिया तो उन्होंने जोधपुर पर, कहाँ पर, जोधपुर पर अधिकार कर लिया। जोधपुर पर अधिकार कर लिया। और जो राव मालदेव है वो राव मालदेव कहाँ चले जाते हैं? राव मालदेव जोधपुर से मालदेव सिवाना भाग जाते हैं। कहाँ भाग जाते हैं मित्रों? सिवाना भाग गए, भाग गए। मित्रों प्रश्न यहाँ पे पुटअप कर लेना आप कि मारवाड़ के राठौड़ों की शरणास्थली राव, सॉरी यहाँ पे ध्यान देना, मारवाड़, मारवाड़ के राठौड़ों की शरण स्थली किसे माना जाता है? तो शरण स्थली माना जाता है किसको? सिवाना को माना जाता है मित्रों। किसको माना जाता है? ये माना जाता है सिवाना को माना जाता है। मित्रों थोड़ा सा एक और प्रश्न है, मारवाड़ इतिहास के अंतर्गत या राठौड़ वंशजों के अंतर्गत रूठी रानी कौन थी?
पूछा गया प्रश्न है मित्रों ये भी, तो रूठी रानी कौन थी, वो प्रश्न आप देखें यहाँ पे। मित्रों अपन पढ़ेंगे एक रानी को, और रानी है आपकी उमादे। कौन है मित्रों ये उमादे है कौन? तो उमादे जो है मित्रों वह जैसलमेर के जा, रा, जो राजा थे लूणकरण सर, है ना, जैसलमेर के जो राजा थे लूणकरण, उनकी पुत्री थी। लूणकरण की क्या थी? पुत्री थी। और ये मित्रों लूणकरण जो है, ध्यान रखना, जैसलमेर के शासकों को भाटी शासक कहा जाता है, इसलिए लूणकरण भी क्या थे? भाटी शासक थे। लूणकरण भाटी की पुत्री थी कौन? उमादे, जिसकी शादी जो है वो होती है किससे? मालदेव से। यानी कि मालदेव की ये क्या हो गई? रानी थी। मालदेव की क्या हो गई? रानी हो गई। मालदेव की रानी थी कौन? उमादे। एक बार क्या होता है मित्रों, राव मालदेव जो है उनकी एक दासी है, मालदेव की, मालदेव की जो दासी है, और दासी का नाम है भारमली। दासी का नाम क्या है मित्रों? भारमली। और इस भारमली के कारण जो है, इसी के कारण, भारमली के कारण जो है, भारमली के कारण मालदेव से नाराज हो गई है कौन? उमादे। भारमली के कारण जो है नाराज हो गई, और नाराज कौन हो गई? उमादे। और मित्रों जब ये नाराज हो जाती है, रूठ जाती है, है ना, तो रूठ जाती है तो अपने मारवाड़ के अंदर जो कोई नाराज हो जाता है तो उसे रूठा हुआ कहा जाता है, है ना। तो इसको भी क्या कहा? रूठी रानी कहा है। मारवाड़ इतिहास के अंतर्गत रूठी रानी किसे माना गया? उमादे को माना गया है। किसको माना गया मित्रों? उमादे को माना गया है। मित्रों अपन जो है रूठी रानी देख लिया, किसकी पत्नी थी? वो थी आपके मालदेव की। मालदेव ने जोधपुर में क्या विशेष किया?
तो मित्रों जो जोधपुर है, मालदेव ने जो जोधपुर है, इस जोधपुर की जो चार दीवारी खींची गई है, चार दीवारी का जो निर्माण किया गया है, उस चार दीवारी का निर्माण किसने करवाया है? वो करवाया है आपके शासक मालदेव ने। किसने करवाया? मालदेव ने करवाया मित्रों। मालदेव ने मित्रों जो है किलों का भी निर्माण करवाया है। और कहाँ कहाँ पे किलों का निर्माण करवाया तो ध्यान देना, एक तो करवाया उन्होंने मेड़ता के अंतर्गत, अभी मैंने आपको बताया जो मेड़ता के शासक वीरमदेव थे, उन वीरमदेव को हटा करके उनकी जगह क्या खुद जब आसीन हो जाते हैं, उस क्षेत्र पर अधिकार कर लेते हैं, तब उन्होंने किले का निर्माण करवाया था। मेड़ता, मेड़ता के बाद रिया जो नागौर के अंतर्गत है वो वाली रिया, और मित्रों सोजत, मेड़ता, रिया, सोजत और जैसलमेर का एक क्षेत्र है पोकरण, वहां पर इन्होंने किलों का क्या करवाया, निर्माण करवाया है। किसने? मालदेव ने। मित्रों ध्यान देना यहाँ पे जो मालदेव है, इनके जो पुत्र थे उन पुत्रों में जो है इन्होंने फूट डलवा दी थी। कैसे डलवाई? उत्तराधिकार का नियम कहता है कि पिता के बाद जो बड़ा पुत्र होता है वही उत्तराधिकारी बनता है, लेकिन मालदेव जो थे उसने उनके बड़े बेटे राम, बड़े बेटे जो पुत्र जो थे वो राम और उसके बाद थे उदय सिंह, इन दोनों को तो क्या कर दिया, उत्तराधिकारी बनाया ही नहीं। तीसरा जो पुत्र था उस तीसरे और जो छोटा पुत्र था, ये तो हो गए दोनों ही क्या, बड़े पुत्र, और जो छोटा पुत्र है, जो छोटा पुत्र है और जिसका नाम आपने कई दफा पढ़ा भी है और जिसे प्रताप का अग्रगामी भी कहा, कहा जाता है, वो है आपके चंद्रसेन। कौन है? चंद्रसेन। इस छोटे पुत्र चंद्रसेन को अपना क्या बना दिया, उत्तराधिकारी बना दिया। क्या बना दिया मित्रों? उत्तराधिकारी बना दिया। जब इसको उत्तराधिकारी बना दिया तो ये दोनों ही क्या हो गए, नाराज हो गए और भाग करके कहाँ चले गए, भाग गए और चले गए आपके कहाँ पे, अकबर के पास।
किसके पास चले गए मित्रों? अकबर के पास चले जाते हैं। यानी कि इन दोनों ने, राम और उदय सिंह ने मालदेव के जो है मालदेव से खिलाफत की और मालदेव के जो विरोधी शासक हैं, मुगल शासक हैं, उनके पास चले जाते हैं। तो मित्रों आज के अपने इस मारवाड़ के राठौड़ वंश के इतिहास के अंतर्गत अपन जो है मालदेव तक ही पढ़ेंगे। नेक्स्ट अपन चंद्रसेन से शुरू करेंगे, वो करेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो मैं महेंद्र लेता हूं आपसे अलविदा, धन्यवाद।